वीडियो बनाते हुए सबसे कॉमन प्रॉब्लम होती है ये फ्लिकर वाला इशू, इसको कैसे सही करना है वो मैं बताता हूँ। और अब अगर आप देखोगे ये फ्लिकरिंग जा चुकी है, सेम कैमरा सेटिंग है, चीज़ जो चेंज हुई है वो है कि हम अब ट्यूबलाइट बल्ब की जगह एक्सटर्नल वीडियो लाइट यूज़ कर रहे हैं। अब ऐसा क्यों हुआ उसका रीज़न समझते हैं। जब आप वीडियो शूट करते हो ना, आपके कैमरा में दो ऑप्शन होती हैं, एन टी एस सी और पाल। अगर आपको 30 या 60 एफ पी एस पे शूट करना है आपको एन टी एस सी पे जाना पड़ेगा, जिसमें अगर आप जो इलेक्ट्रिसिटी से लाइट चलती है जैसे कि ट्यूबलाइट या बल्ब, उसमें अगर आप शूट करते हो आपको फ्लिकर आएगा। उसका रीज़न ये है, इलेक्ट्रिसिटी जो हमारे इंडिया में आती है वो 50 हर्ट्ज़ पे आती है, जिसको मैच करने के लिए हमारा F P S 24, 25, 50 या 100 एफ पी एस होना चाहिए। उसके अलावा अगर आप 30 या 60 में जाते हो आपको फ्लिकरिंग देखने को मिलेगी। पर हो सकता है आपके पास इस तरीके से एक्सटर्नल लाइट ना हो, फिर भी आपको वीडियो शूट करना है। अब ये जो फ्लिकर आ रहा है इसको कैसे हटाएं, तो इसके लिए हमें पैल फॉर्मेट पे स्विच करना पड़ेगा, 25 या 50 एफ पी एस पे जाना पड़ेगा और इस तरीके से अब आप देखोगे सेम लाइटिंग में सेम कंडीशन में हमने फ्लिकर हटा दी है। अब यहाँ पे एफ पी एस से ज़्यादा रोल शटर स्पीड का होता है। पहले हम one by sixtieth of a second use कर रहे थे, अब हम one by fiftieth of a second use कर रहे हैं शटर स्पीड को मैच करने के लिए। तो अगर आपको नहीं पता, सिंपल सा रूल है, जितने एफ पी एस पे आप वीडियो शूट करते हो शटर स्पीड उससे डबल होना चाहिए आपके एक नॉर्मल मोशन को मैच करने के लिए। तो अगर आप 25 एफ पी एस पे one by fiftieth of a second पे इस तरीके से शूट कर रहे हो तो आप इस फ्लिकर को हटा सकते हो।